गर्मी भी अभी ठीक से नहीं आई है और उत्रप्रदेश के तमाम इलाके आग से धदकने लगे हैं दो दिनों में प्रदेश के चार बड़े जिलों में भीशड अगनी कांड की घटनाओं ने राजय में हड़कब मचा दिया है कानपूर में लगी आग अभी ठंडी भी नहीं हुई थी कि प्रदेश की राज़ानी लखनाओं के एक अपार्टमेंट में आग की लप्टें उठने लगी प्रयागराज के संजे मार्केट में भीशड आग से कई दुकानों का सामान जल कर राख हो गया और अब ताज नगरी आगरा में केमिकल फैक्टरी में आग लगने से अफ्रा तप्री मच गई है चारो जिलो में हुए हाथसे से लाखों के नुकसान का अनुमान है प्रदेश के कानपूर के होजरी रेडिमेट बाजार में लगी आग बीते 30 गंटे से धदक रही है आग पर काबू पाने के लिए 5 जिलों से दमकल की गाडियों डिफेंस समयत लखनों के साथ ही प्रयागराज से हाइडरोलिक फायर सिस्टम को मगाया गया है दमकल कर्मियों के साथ ही सेना ने भी मोर्चा संभाल रखा है जिला प्रशासन ने शासन से NDRF के टीम की भी मांग की है इसके साथ ही जिला प्रशासन आग बुझाने में IIT कानपूर के एक्सपर्ट्स की भी मदद दे रही है हादसे में अब तक एक व्यक्ति की मौत होने की गटना सामने आई है वहीं आग से 700 से ज़्यादा दुखाने जल गई है कानपूर के बाजार में लगी आग अभी बुझी भी नहीं थी हायर ब्रिगेड के करमचारी आग बुझाने में लग गए जानकारी के मताबिक हादसे में अभी तक किसी के हताहत होने की खबर नहीं है महीं पुलिस आग लगने के कारणों का पता लगाने में जुट गई है प्रदेश की राधानी लक्नौव में भी एक अपार्टमेंट में भीजण आग लगने की खबर सामने आई है अपार्टमेंट के घर में लगी आग की लटने देका आसपास में अफरातफरी मच गई एसचे ने बताया कि गुडंबा शेत्र के खुरसी रोड इस्थिति स्मृति अपार्टमेंट में आग लग गई थी जिस पर काबू पालिया गया है उन्होंने बताया कि अपार्टमेंट के साथ में फ्लोर पर एक घर में आग लगी थी फिलहाल मिल रही शुरुवाती जानकारी के मुताबिक अपार्टमेंट के डीव लाग 707 कमरा नंबर में रखा सामान बुडी तरह से चलकर खाग हो गया है जिस समय घर में आग लगी उस वक्त घर में कोई मौजूद नहीं था इसके कारण जान की कोई शती नहीं हुई आग उठने वाले धुवे ने विगराल रूप धारन कर लिया है पुलिस और फायर बिगेट ने आसपास के मकावनों में रहने वाले लोगों को बाहर निकाल लिया है